तो याद रखिएगा यहाँ पर से आपके जो क्वेश्चन आएँगे वो काफी आएँगे आपके हिंदी साहित्य के जो पुरस्कार हैं, ठीक है ना। तो हम लोग उन्हें सॉल्व करने वाले हैं। इसके पहले हमने यहाँ पर जो रचनाएँ हैं, है ना, वो सभी रचनाएँ महत्वपूर्ण रचना हमने करा दिया है और इस वीडियो में देखेंगे बेहतर से बेहतर क्वेश्चन, ठीक है। स्टार्ट करते देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। वन का ऑप्शन देना है कि माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। देख सकते हैं वन नंबर का ऑप्शन यहाँ पर काफी लोगों के जवाब आ भी रहे हैं और आपका जो आंसर बनेगा यहाँ पर राइट हो जाएगा क्या, ए नंबर है हिम तरंगड़ी के लिए। किसके लिए दिया गया था? तो हिम तरंगड़ी के लिए दिया गया था। और कब दिया गया था? तो 1955 में दिया गया था, क्योंकि ये साहित्य अकादमी का पहला ही पुरस्कार था माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया था। किसके लिए? हिम तरंगड़ी। इसका ऑप्शन आ गया ए नंबर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है कि 2017 साहित्य अकादमी पुरस्कार किस लेखक को दिया गया था। चलिए 2017 साहित्य अकादमी पुरस्कार किस लेखक को दिया गया था, दूसरे का ऑप्शन देना है। दूसरे का ऑप्शन आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर रमेश कुंतल को दिया गया। किसे? रमेश कुंतल, जिसको ऑप्शन है यहाँ पर ए नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर दिया है श्री लाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया। चलिए जवाब देना है, कह रहा है श्री लाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया। थ्री का ऑप्शन देना है, आपका आंसर में से क्या हो जाएगा। वीडियो को भी लाइक शेयर जरूर करते हुए चलेंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो लाइक भी करते रहिएगा और अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा वीडियो कैसा लग रहा है। यहाँ पर देखिए कि श्री लाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया। थ्री की अगर बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा दोस्तों, विश्रामपुर का संत। वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन आपका है, याद रखिएगा कि श्रीलाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान मिला, तो विश्रामपुर का संत, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर बी नंबर है राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया और आपसे कह रहा है कि महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला था। इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल रट लीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन आपका बार बार पूछा ही जाता है। तो महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला, ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर ऑप्शन आपका ये हो जाएगा यामा के लिए। किसके लिए मिला था? तो यामा के लिए मिला था। इसका जो ऑप्शन बनेगा ए नंबर है राइट हो जाएगा यामा पर, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे कह रहा है कि अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, क्वेश्चन नंबर आपका दिया फाइव और फाइव की बात करते हैं तो ऑप्शन क्या हो जाएगा। चलिए देखिए जवाब यहाँ पर आ गया है और कह रहे हैं ऑप्शन बी नंबर काफी लोग, जो कि जवाब बिल्कुल सही है। याद रखिए कितनी नावों में कितनी बार के लिए मिला था अज्ञेय जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है मृदुला गर्ग के उपन्यास मिलजुल मन को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। मृदुला गर्ग के उपन्यास मिलजुल मन को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। सिक्स नंबर का ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो इनको दिया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है। मिलजुल मन के लिए दिया गया था साहित्य अकादमी पुरस्कार, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है सत्रहवें रमाकांत स्मृति कहानी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया।
चलिए, सत्रहवें रमाकांत स्मृति कहानी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? सेवन का ऑप्शन बनेगा आपका, यहाँ पर आपका ए नंबर याद रखिएगा, इंदिरा डांगी के लिए। किसके लिए? तो इंदिरा डांगी मतलब देखा जाए तो रमाकांत स्मृति कहानी पुरस्कार से ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये आपकी इंदिरा डांगी को यहाँ पर दिया गया। ऑप्शन हो जाएगा आपका कौन? ए नंबर। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है कि मुक्तिबोध के लिए जैनेन्द्र कुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? मुक्तिबोध के लिए जैनेन्द्र कुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? क्वेश्चन नंबर आपका आठ दिया है और आठ की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार। ऑप्शन आपका डी बन जाएगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है कि सन 2014 के साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता उपन्यासकार रमेश चंद्र शाह के उपन्यासकार का मतलब उपन्यास का नाम क्या है? यहाँ पर देखा जाए तो इनके उपन्यास का नाम है विनायक। क्या नाम है? विनायक। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, विनायक, इनका आंसर आपका डी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है, कह रहा है व्यास पुरस्कार से सम्मानित उपन्यास ना भूतो न भविष्यति के लेखक जो आपके हैं वो आपके कौन हैं? ना भूतो न भविष्य के जो लेखक हैं वो आपके क्या हो जाएंगे? क्वेश्चन नंबर आपके दस में, तो दस का ऑप्शन बनेगा कौन सा? यहाँ पर ऑप्शन बी बनेगा, इंद्र नरेंद्र कोहली। क्या हो जाएगा? नरेंद्र कोहली, इसका ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन सन में आयोजित किया गया था, रिक्त स्थान आपको भरना है। क्वेश्चन नंबर आपको लगाना है यहाँ पर ग्यारह नंबर, इसका जो ऑप्शन है इनमें क्या हो जाएगा। चलिए एक दो तीन ऐसे लिखिए। चलिए यहाँ पर देखो कह रहा है प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन में सन में आयोजित किया गया था, रिक्त स्थान आपको बनना है। क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह है और ग्यारह की बात करते हैं तो याद रखिएगा कि ये हुआ था आपके 1975 में नागपुर में, 1975 नागपुर, इसका जो आंसर है वो आपका डी नंबर ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर कह रहा है अलका सरावगी को किस रचना के लिए हिंदी साहित्य अकादमी का पुरस्कार दिया गया? अलका सरावगी को किस रचना के लिए हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? बारह का ऑप्शन देना है। चलिए बारह का ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा कली कथा वायापास के लिए। किसके लिए? तो कली कथा वायापास के लिए अलका सरावगी को हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा? ए नंबर आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है कि सन उन्नीस सौ तिहत्तर में, सन उन्नीस सौ तिहत्तर में साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त आलोक पर्व किसकी रचना है? आलोक पर्व जो रचना है वो आपकी किसकी रचना है? तेरह का ऑप्शन बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर है, याद रखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी को दिया गया था। किसको दिया गया था? हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है साकेत महाकाव्य पर कवि मैथिली शरणगुप्त को कौन सा पारितोषिक प्राप्त हुआ था? चलिए बताइएगा कि साकेत महाकाव्य पर कवि मैथिली शरणगुप्त को कौन सा पारितोषिक प्राप्त हुआ था, कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो दोस्तों इनको प्राप्त हुआ था मंगला प्रसाद। क्या प्राप्त हुआ था? मंगला प्रसाद। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी बनेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है महादेव वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ था? महादेव वर्मा को नीरजा के लिए कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ? देखिए पंद्रह का ऑप्शन देना है।
अभी हमने आपको बताया भी था, यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह का ऑप्शन सी हो जाएगा। याद रखिए नीरजा के लिए जो मिला है, नीरजा के लिए वो मिला है सक्सेरिया पुरस्कार। क्या मिला है? सक्सेरिया पुरस्कार मिला है। यामा नहीं कह रहा है, यामा होता तो हम आंसर दूसरा देते। यहाँ पर नीरजा है और नीरजा के लिए इनको पुरस्कार मिला था सेक्सरिया पुरस्कार, जो कि ऑप्शन है आपका सी नंबर है, राइट हो जाएगा सी नंबर। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है, कह रहा है किस कवि को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलिए यहाँ पर जो आप देना है आपका जो आंसर बनेगा इनमें से क्या हो जाएगा। कह रहा है किस कवि को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आंसर इनमें से क्या हो जाएगा, सोलह नंबर का ऑप्शन क्या बनेगा, तो आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, सुमित्रा नंदन पंत। क्या हो जाएगा? सुमित्रा नंदन पंत, जिसका ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार से सम्मानित किया गया सुमित्रा नंदन पंत को। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, यहाँ पर देखिए कि लोकायतन कृति के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसको दिया गया। चलिए लोकायतन कृति के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया, तो आपको बताना है लोकायतन किसकी कृति है, तो ये है आपके सुमित्रा नंदन पंत की है। ऑप्शन आपका बनेगा डी नंबर है, याद रखिएगा कि लोकायतन किसकी है, तो आपकी सुमित्रा नंदन पंत की हो जाएगी। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है अज्ञेय जी की किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला वो भी यहाँ पर बताइएगा अठारह नंबर में। तो अठारह का ऑप्शन डी हो जाएगा, कितनी नावों में कितनी बार स्टार्टिंग मिला था या अज्ञेय जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार, तो आप कहेंगे सर कितनी नावों में कितनी बार के लिए इनको मिला था। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी नंबर है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है निम्न में से कौन सी कृति सन उन्नीस में साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता अमृत राय की है। चलिए उन्नीस में इन्होंने साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता था। अमृत राय की ये आपकी कृति कौन सी है, हमने आप ये आपको दिखाया और बताया भी कि यहाँ पर भैया प्रेमचंद जी की कलम का सिपाही, ऑप्शन देखिए आपका डी नंबर है, यहाँ पर जिसका आ रहा है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, यहाँ पर है कि वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। चलिए बताइएगा उन्नीस सौ बयासी में जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला वो किसको मिला था। यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर है बीस नंबर में वो ऑप्शन क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे महादेव वर्मा को। ठीक है, उन्नीस सौ बयासी में याद रखिएगा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला, महादेव वर्मा, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और दिया गया है कि सन 2013 में धूल पौधों पर के लिए गोविंद मिश्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। चलिए 2013 में धूल पौधों पर के लिए गोविंद मिश्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर ये दिया गया था सरस्वती सम्मान। ठीक है, धूल पौधों पर गोविंद मिश्र को सरस्वती पुरस्कार दिया गया था, ऑप्शन आपका ए बनेगा। ठीक है ना। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि जैनेन्द्र कुमार की किस रचना को हिंदुस्तानी अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
चलिए। <clears throat> कह रहा है जैनेन्द्र कुमार की किस रचना को हिंदुस्तानी अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर परख, है ना, परख, जो कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। ये है आपकी जैनेन्द्र कुमार की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है और आपसे कह रहा है कि भारत भारती पुरस्कार इनमें से किसको सबसे पहले मिला था? चलिए बताइएगा कि भारत भारती पुरस्कार इनमें से सबसे पहले जो दिया गया वो किसको दिया गया था? तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर ये हो जाएगा महादेवी वर्मा को। किसको दिया गया था? महादेवी वर्मा को भारत भारती पुरस्कार इनमें से सबसे पहले दिया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि साहित्य अकादमी द्वारा 2016 में नासिरा शर्मा को किस उपन्यास के लिए पुरस्कृत किया गया था? चलिए बताइएगा कि साहित्य अकादमी द्वारा 2016 में नासिरा शर्मा को किस उपन्यास के लिए यहाँ पर पुरस्कार प्रदान किया गया। 24 की बात करते हैं तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? 24 को ऑप्शन हो जाएगा परिजात के लिए। नोट करिएगा, बिल्कुल आईएमपी है, याद रखिए, याद रखिए नासिरा शर्मा को परिजात के लिए। हमने कहा जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप ये भी याद करो कि कब दिया गया था, बस आपको ये याद रखना है कि नासिरा शर्मा को जो दिया गया था क्यों दिया गया था, परिजात के लिए गया था। मतलब मतलब इनकी रचना को ध्यान देना है, ज्यादा से ज्यादा फोकस करना है कि इनकी रचना है कौन सी, ठीक है ना। बाकी तो आप तुक्का मार ही दोगे, जब आपको रचना पता होगा तो आप हंड्रेड परसेंट सही कर दोगे। तो यहाँ पर जो आंसर आपका है बी नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन दिया गया है और आपसे कह रहा है कि कला और बूढ़ा चाँद के लिए सुमित्रा पंत को किस साहित्यिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। चलिए 25 का ऑप्शन देना है, आपका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखा जाए तो आपका 25 का ऑप्शन यहाँ पर बनेगा आपका बी नंबर है। याद रखिएगा हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है। कला और बूढ़ा चाँद के लिए सुमित्रा पंत को जो दिया गया था वो आपका हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया। आपका जो आंसर बनेगा यहाँ पर आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया और आपसे कह रहा है, कह रहा है जिस कृति के लिए कवि नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला वो किस भाषा में था। बताइएगा कि कवि नागार्जुन को जो हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला वो किस भाषा में था, इसका आंसर इनमें से क्या हो जाएगा। वीडियो अच्छा लग रहा है, सीखने को मिल रहा है तो भैया आप लोग लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा, ठीक है, दोस्तों को भी शेयर करते रहिएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा वीडियो आपको कैसा लग रहा है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए आपका 26 नंबर का जो ऑप्शन है वो आपका बी हो जाएगा मैथिली भाषा के लिए। किसके लिए? मैथिली भाषा। बिल्कुल देखिए आप सभी के जवाब बिल्कुल बिल्कुल सही हैं, ऑप्शन बी बनेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है हिंदी साहित्य अकादमी से पुरस्कृत रचना जो कि कल सुनना मुझे, कल सुनना मुझे, ये जो दिया गया वो किसको दिया गया था? दोस्तों यहाँ पर 27 को ऑप्शन सी हो जाएगा आपके धूमिल पांडे को। किसको दिया गया था? धूमिल पांडे को कल सुनना मुझे, इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, ऑप्शन सी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया है, कह रहा है इनमें से कौन सी रचना ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है? चलिए बताइएगा इनमें से कौन सी रचना है जो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं है। 28 को ऑप्शन क्या बनेगा? तो यहाँ पर बुनी हुई रस्सी, बुनी हुई रस्सी दोस्तों याद रखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से नहीं है। बाकी उर्वशी है, चिदम्बरा है और यामा भी आपके ज्ञानपीठ पुरस्कार में दी गई है। तो तीनों आपके आईएमपी हैं, उर्वशी, चिदम्बरा और यामा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है कितनी नावों में कितनी बार रचना के लिए किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उनतीस को ऑप्शन देना है, कितनी नावों में कितनी बार, ये है आपके देखिए अज्ञेय जी की ऑप्शन देख सकते हैं, ज्ञानपीठ पुरस्कार इसका आंसर है राइट हो जाएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा है प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? कह रहा है प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर। या देखिए भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार से सम्मानित किया गया प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र कुमार को। ऑप्शन नंबर आपका डी, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि वरिष्ठ साहित्यकार काशीनाथ सिंह को उनकी किस कृति पर, है ना, जो नाम है रेहन पर रघु के लिए किस सम्मान से सम्मानित किया गया? तो रेहन पर रघु जो कि काशीनाथ सिंह को, और इनको जो पुरस्कार दिया गया था, याद रखिए ऑप्शन डी हो जाएगा साहित्य अकादमी पुरस्कार। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट हो जाएगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है हिंदी साहित्य का जो सलाका पुरस्कार है सबसे पहले किसे दिया गया था? हिंदी साहित्य का जो सलाका पुरस्कार है वो सबसे पहले किसे दिया गया? यहाँ पर आंसर क्या होगा? तो बत्तीस नंबर का ऑप्शन डी हो जाएगा, डॉक्टर रामविलास शर्मा। ठीक है, सबसे पहले जो सलाका पुरस्कार दिया गया ये भैया आपके डॉक्टर रामविलास शर्मा को दिया गया। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कराते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि हिंदी साहित्य अकादमी की ओर से हर वर्ष सलाका सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र को दिया जाता है? अर्थात जो सलाका पुरस्कार दिया जाता है वो भैया क्यों दिया जाता है? आप कहेंगे ऑप्शन डी हो जाएगा कि हिंदी को नई दिशा प्रदान करने के लिए हर वर्ष याद करके सलाका पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है ना, हमने कहा बस क्लास में आप बना बने रहिए, क्लास में आप बने रहेंगे कुछ ना कुछ तो सीखेंगे। मतलब कुछ ना सीखने से तो अच्छा है कि क्लास में अगर बने हैं तो आपको कम से कम इस वीडियो को दो बार देखेंगे, हो सकता है क्वेश्चन ही आपको रट जाए। ठीक है ना, और हो सकता है कि डेट ना याद हो लेकिन रचना और कृति आपको याद हो जाए, इसलिए अपना समय जरूर दिया करें। ठीक है ना, यहाँ पर यह ना सोचे कि नहीं हमको एक बार में तैयार नहीं हो रहा है। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है कि भैया किस वर्ष से लेखक और उनकी कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित यहाँ पर शुरू किया गया। ठीक है, कहते हैं ना किस्मत साथ होती है, कभी कभी ऐसा होता है कि आपने तैयारी अगर थोड़ा भी किया है और आपकी किस्मत ने साथ दे दिया तो हो सकता है ऐसी रचना पूछ ले जो बिल्कुल आपकी जबान में रटी हुई है। तो जब किस्मत कब साथ देती, जब आप थोड़ा मेहनत करे होते हैं, तो हो सकता है बिल्कुल सरल ही रचना दे दें, आपकी किस्मत इतनी अच्छी निकल जाए, है ना। तो इसलिए उस चीज को देख जरूर लेना चाहिए, ऐसा ना हो कि उसको देखे ही नहीं। ठीक है, देखिए किस वर्ष लेखक और उनकी कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित करना आरंभ हुआ था? हमने कहा कि भैया इसका जो आंसर बनेगा वो राइट हो जाएगा ए नंबर 1955 में हिम तरंगड़ी के लिए यहाँ पर दिया गया था, है ना, बताया था ना स्टार्टिंग में। ये बताइए हिम तरंगड़ी किसका है? ये बताइएगा कि हिम तरंगड़ी जो आपका है, हिम तरंगड़ी जो आपका है वो किसका है, किसकी रचना है? ये बताइएगा कि हिम तरंगड़ी जो रचना है वो किसकी रचना है। ये वीडियो की स्टार्टिंग उसी शब्द से ही होती है, माखनलाल चतुर्वेदी से। किसे? माखनलाल चतुर्वेदी से होती है। याद रखिए 1955 में माखनलाल चतुर्वेदी को 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। नोट कर लीजिएगा और आगे बढ़िए। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, आपसे कह रहा है महादेव वर्मा को यामा के लिए कौन सा पुरस्कार मिला? महादेव वर्मा को यामा के लिए कौन सा पुरस्कार मिला? दोस्तों ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार। क्या हो जाएगा? ज्ञानपीठ पुरस्कार। ऑप्शन नंबर आपका बी बनेगा। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया और आपसे कह रहा है, कह रहा है सन 1955 में, सन 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से किसे प्रदान किया गया था? 1955 में किसको प्रदान किया गया? अब इस क्वेश्चन को तो जवाब दे ही सकते हैं, नाक मत कटाइएगा।
अभी अभी हमने आपको बताया पहला पुरस्कार भी दिया गया और देखा जाए तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर माखनलाल चतुर्वेदी आपका आंसर सी नंबर है राइट हो जाएगा। क्लियर है? देखिए पहला पॉइंट आपसे कह रहा है, यहाँ पर देखो साहित्य अकादमी पुरस्कार जो कि हिंदी भाषा में सम्मानित साहित्यकार में से पहला पॉइंट आपका है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार सन 1955 से, इस बात को याद रखिएगा कि हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार सन 1955 से प्रत्येक वर्ष भारतीय भाषाओं के श्रेष्ठ कृतियों को दिया जाता है, जिसमें से एक ताम्रपत्र के साथ नगद राशि होती है। वर्तमान में यहाँ पर देखा जाए कि ये जो अपडेट वाली राशि वो आपको अभी मिल जाएगी, है ना, लगभग 11 लाख ऐसे कुछ रुपए है। ये इस चीज पर फोकस मत करिए, हमने पहले बता दिया है कि आपका अपडेट हम आपको बता देंगे बाद में। यहाँ पर देखो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं के अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी भाषा के यहाँ पर सर्वोत्तम साहित्यकार के लिए आपकी दी जाती है, ठीक है ना। और यहाँ पर दिया गया है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार 24 भाषाओं के लिए प्रदान किया जाता है, 22 भाषाएं वो और दो भाषाएं आपकी और हो गई। अब देखिए जो आपको पढ़ना है मेन वाले पॉइंट उनको आपको लगाते हुए चलना है और इतने पढ़ना ही पढ़ना है। हम कहेंगे सर पहला जो आपका साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला वो हिम तरंगड़ी के लिए दिया गया था। कब दिया गया था? 1955 में दिया गया था। किसे दिया गया था? माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया था, ठीक है ना। इसके बाद दूसरा पढ़ना है आपको उन्नीस सौ अट्ठावन में मध्य इतिहास, मध्य एशिया का इतिहास, मध्य एशिया के इतिहास के लिए राहुल सांकृत्यायन को हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था। नेक्स्ट पॉइंट आपका दिया गया है संस्कृत के चार अध्याय। दोस्तों संस्कृत के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर को उन्नीस सौ उनसठ में ये आपका पुरस्कार प्रदान किया गया था। अगला आपका पॉइंट आता है कला और बूढ़ा चाँद के लिए सुमित्रा नंदन पंत को पुरस्कार दिया गया था 1960 में। कितने में? 1960 में। और अगला आपसे दिया गया भूले बिसरे चित्र। भूले बिसरे चित्र जो आपके हैं किसके हैं? तो ये एक उपन्यास है, किसका है? तो भगवती चरण वर्मा का है। कब दिया गया था? 1961 में दिया गया था। प्रेमचंद जो कि कलम का सिपाही है, इनकी जीवनी है, ये किसके है? तो आपके अमृत राय की है। अमृत राय को दोस्तों दिया गया उन्नीस में दिया गया। इसके बाद अगला पॉइंट आपका दिया गया है कि आँगन के पार द्वार, ये सभी पॉइंट आपके पूछे गए हैं। आँगन के पार द्वार जो कि काव्य है और ये उन्नीस में पुरस्कार दिया गया, सच्चिदानंद हीरानंद वासन अज्ञेय को दिया गया था, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं, पॉइंट आपसे दिया गया है यहाँ पर मुक्ति बोध, है ना, मुक्ति बोध जो कि उपन्यास है ये जैनेन्द्र कुमार को दिया गया था उन्नीस में। कब दिया गया था? उन्नीस में दिया गया था। अगला पॉइंट आपसे दिया गया जो कि बहुत बार पूछा भी गया है, अमृत और विष, क्या है? अमृत और विष ये उपन्यास है और ये आपके अमृत लाल नागर को दिया गया। कब दिया गया? उन्नीस सौ सड़सठ में पुरस्कार यहाँ पर दिया गया साहित्य अकादमी। अब अगला है दो चट्टानों के लिए जो कि काव्य है और दो चट्टानों के लिए हरिवंश राय बच्चन को दिया गया। कब? तो आपके उन्नीस सौ अड़सठ में। कब? उन्नीस सौ सड़सठ में ये पुरस्कार आपका दिया गया था। यहाँ पर देखिए अगला पॉइंट दिया है निराला की साहित्य साधना। निराला की साहित्य साधना, देखिए जब आप पढ़ रहे होते हैं ये चीज तो आपको दो चीजें याद रखना है एक तो आप समझिए कि आपको पुरस्कार पढ़ रहे हैं, दूसरी बात ये पढ़ रहे हैं कि आप रचनाएँ भी पढ़ रहे हैं कि भैया रामविलास शर्मा की रचना कौन सी है, आप कहेंगे निराला की साहित्य साधना है। तो दो चीज आपको लेकर चलना है, एक तीर से दो निशाने आपको लगाना है। एक तो आपका पुरस्कार कंप्लीट होगा, दूसरा कंप्लीट होगा रचनाएँ, क्योंकि एग्जाम में बस यही पूछा जाता है कि कौन सी रचना किसकी है और इस रचना को कौन सा पुरस्कार दिया गया। बाकी आपको तो रट्टा वही मारना है कि रचना है किसकी है, रचनाकार कौन है, लेकिन बस दो चीजें आपको दिमाग में रखना है। निराला की साहित्य साधना जो कि जीवनी है, ये किसकी है, रामविलास शर्मा की है और इनको दिया गया था 1970 में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है बुनी हुई रस्सी जो कि काव्य है, बुनी हुई रस्सी जो कि काव्य है, ये भवानी प्रसाद मिश्र को दिया गया था 1972 में। कब? 1972 में दिया गया था। यहाँ पर दोस्तों आलोक पर्व जो कि निबंध है, आलोक पर्व निबंध है, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का है और 1973 में इनको पुरस्कार दिया गया था। अगला है मिट्टी की बारात जो कि काव्य है, शिवमंगल सिंह सुमन की ये कृति है जो कि 1974 में इनको ये पुरस्कार दिया गया था। अगला है तमस, तमस जो कि आपका किसका है, तो तमस एक उपन्यास है जो कि भीष्म साहनी को दिया गया था 1975 में, ठीक है ना। अगला है कि कल सुनना मुझे, ये किसकी कृति है, तो आप कहेंगे सर कल सुनना ये है आपके सुदामा पांडे धूमिल की आपकी है। उन्नीस में यहाँ पर देखा जाए तो ये पुरस्कार दिया गया था। हमने वही लिया है जो आपके आईएमपी पॉइंट आपके हैं। अगला दिया गया है जिंदगी नामा, जो कि जिंदगी नामा जिंदा रूख ये उपन्यास है, आपके दोस्तों देख सकते हैं ये आपके कृष्णा सोबती का है। इनको 1980 में याद रखा गया जिंदगी नामा के लिए और जिंदा रुख के लिए ये दिया गया था 1980 में। लोग भूल गए, लोग भूल गए इस काव्य के लिए दोस्तों रघुवीर सहाय को दिया गया था उन्नीस सौ चौरासी में पुरस्कार। और अगले पॉइंट में आते हैं कौवे और काला पानी, क्या दिया है, कौवे और काला पानी कहानी के जो कि निर्मल कुमार वर्मा, क्या हो जाएगा, कौवे और काला पानी कहानी संग्रह के लिए निर्मल वर्मा को उन्नीस सौ पचासी में अकादमी पुरस्कार दिया गया था। अगला आपसे दिया गया है नीला चाँद, जो हमने हाईलाइट कर दिया है उसको तो रट्टा ही मार लेना है, है ना, कतई उसमें से किसी प्रकार का नहीं कि हम मेहनत ना करें, जो चीज हमने हाईलाइट कर दिया उसको तो रट्टा मारना ही मारना है। देखिए नीला चाँद जो कि आपका क्या है उपन्यास है, किसका है, तो शिव प्रसाद सिंह का है और ये 1990 में इनको पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था। अगला दिया गया है पॉइंट कह रहा है मैं वक्त के हूं सामने, मैं वक्त के हूं सामने ये काव्य है और गिरजा कुमार माथुर का है, उन्नीस सौ इक्यानवे में इनको पुरस्कार दिया गया था। अब यहाँ पर देखिएगा कि कुछ आपका अगला पॉइंट आ गया है कि अर्धनारीश्वर उपन्यास जो कि यहाँ पर आपके विष्णु प्रभाकर का है और उन्नीस सौ तिरानवे में इनको ये पुरस्कार दिया गया था, अर्धनारीश्वर विष्णु प्रभाकर उन्नीस सौ तिरानवे में। अगला क्वेश्चन दिया गया है, चलिए मुझे चाँद चाहिए, मुझे चाँद चाहिए ये इनका उपन्यास है, ये सुरेंद्र वर्मा का है, उन्नीस सौ छियानवे में इनको पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था। अगला दिया है दीवार में एक खिड़की रहती थी, दीवार में एक खिड़की रहती थी उपन्यास है और ये विनोद कुमार शुक्ल का है, उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको पुरस्कार दिया गया था। दो पंक्तियों के बीच, है ना, यहाँ पर देखिए 2001 वाले में देखिए ज्यादा एमपी है कि कली कथा।
बाया पाइस जो कि उपन्यास है, ठीक है, कल कथा वाया बाईपास ये उपन्यास है किसका है? Alka Saraogi, most important question है। अलका सरावगी को सन 2001 में ये पुरस्कार साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था, ठीक है ना। और अगला पॉइंट आपसे कह रहा है कि कितने पाकिस्तान जो कि उपन्यास है, कितने पाकिस्तान जो कि उपन्यास है, और ये भैया कमलेश्वर जी को दिया गया, किसको? कमलेश्वर को 2003 में साहित्य अकादमी पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था। पुस्तक दिया गया हवा में हस्ताक्षर की जो आपके लेखक है वो कौन है? तो आप कहेंगे सर कौन है? तो आपके कैलाश वाजपेयी का ये काव्य संग्रह है हवा में हस्ताक्षर, और इसके लिए 2009 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन दिया गया है रेहन पर रघु, ये उपन्यास आपका है। रेहन पर रघु उपन्यास के लिए काशीनाथ सिंह, किसकी रचना है? काशीनाथ सिंह की है। तो दोस्तों याद रखिए काशीनाथ सिंह को रेहन पर रघु के लिए 2011 में साहित्य अकादमी पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था। अगला पॉइंट आपका दिया गया है मिलजुल मन उपन्यास। मिलजुल मन उपन्यास जो कि देख सकते हैं कि आपके मृदुला गर्ग की है, किसकी रचना है? आप कहेंगे सर मिलजुल मन ये उपन्यास किसकी है? मृदुला गर्ग की है। आपको ज्यादा से ज्यादा फोकस रचनाओं पर भी करना है, क्योंकि किसकी रचना है यही पूछी जाती है। जिस रचना में कोई पुरस्कार मिलता है वही हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन बनता भी है। तो मिलजुल मन जो आपका उपन्यास है ये मृदुला गर्ग का क्या है दोस्तों उपन्यास है, इसके 2013 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। अगला है विनायक जो कि उपन्यास है रमेश चंद्र शाह का है, 2014 में इनको पुरस्कार मिला। अगला है आग की हँसी जो कि काव्य है, आग का हँसी जो कि काव्य है दोस्तों किसका है? राम दरस मिश्र की। किसकी है? राम दरस मिश्र की है। 2015 में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया। परिजात जो कि उपन्यास है, और परिजात उपन्यास जो कि किसका है? नासिरा शर्मा का है। नासिरा शर्मा को 2016 का जो साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला वो नासिरा शर्मा को परिजात उपन्यास के लिए मिला था। अब आ सकते हैं कि जो आपके मेन पॉइंट में आपसे लास्ट की ज्यादा पूछे जाते हैं, ये वाले जो आपके हैं लास्ट में बिल्कुल पूछे जाते हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। याद रखिए हमने कहा 2018 में चित्रा मुग्दल को पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा उपन्यास के लिए। यहाँ पर 2019 का नंद किशोर आचार्य जो कि छीलते हुए अपने को, ये कविता है 2019 का दिया गया। अनामिका को दोस्तों टोकरी में दिवंगत उनकी गाथा, ये कविता है, अनामिका को 2020 का दिया गया। सम्राट अशोक दोस्तों 2021 का दया प्रसाद सिन्हा हो गया, ठीक है। तुमदी के शब्द ये आपके 2022 में बद्रीनाथ का हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पर जो आपका 2023 में दिया गया है मुझे पहचानो, मुझे पहचानो ये क्या है? उपन्यास है, और ये है आपके संजीव का है। 2023 में संजीव जी को मुझे पहचानो के लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य पुरस्कार दिया गया। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। नेक्स्ट पॉइंट आपका आता है ज्ञानपीठ पुरस्कार। क्या है? ज्ञानपीठ पुरस्कार है। वीडियो में कुछ सीखने को मिल रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपसे कह रहा है ज्ञानपीठ पुरस्कार से संबंधित आपके कुछ पॉइंट है।
सबसे पहला पॉइंट है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार में आपका आता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना शांति प्रसाद जैन ने किया था। किसने किया था? शांति प्रसाद जैन ने किया था। अब आपकी आठवीं अनुसूची की बाईस भाषाओं में लिखी जाने वाली कृतियों के लिए पुरस्कार प्रदान किया जाता है। दोस्तों 2018 से अंग्रेज़ी भाषा के लिए भी ज्ञानपीठ पुरस्कार यहाँ पर दिया जा रहा है। वर्तमान में तेईस भाषाओं के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया जा रहा है। पुरस्कार के तहत देखा जाए तो ग्यारह लाख ग्यारह लाख रुपए की धनराशि आपकी होती है, वाग्देवी की कांस्य प्रतिमा दी जाती है, ये आपके किससे है? ज्ञानपीठ पुरस्कार से है। अब दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो उन्नीस सौ बयासी क्या दिया है? उन्नीस सौ बयासी तक यह पुरस्कार लेखक की एकल कृति के लिए प्रदान किया जाता था। क्वेश्चन अगर आपसे आ जाए कि भैया देखा जाए कब तक, तो आपकी उन्नीस सौ बयासी तक यह पुरस्कार लेखक की एकल कृति के लिए प्रदान किया जाता था, लेकिन इसके बाद से यह पुरस्कार लेखक के भारतीय साहित्य में संपूर्ण योगदान के लिए, क्या भारतीय साहित्य के संपूर्ण योगदान के लिए यह आपका दिया जाने लगा। पहला एकल कृति के लिए था, अगर एक कृति आपकी अच्छी उसमें दे देते थे, लेकिन इसके बाद क्या हुआ उन्नीस सौ बयासी के बाद भारतीय साहित्य में संपूर्ण योगदान आपका क्या रहा है उसके लिए दिया जाता है। अब यहाँ पर देखिए जो आपके आईएमपी पॉइंट है उनको हम लोग पढ़ेंगे, जो कि बहुत बार पूछा जाता है। आपसे पूछेगा कि भैया चिदम्बरा किसकी कृति है, तो आप कहेंगे सर जी सुमित्रा पंत की है। तो सबसे पहला आपका कर्तव्य ये होता है कि आपको रचना किसकी है ये पढ़ना है, बाकी इस भी आपको बाद में रटना है। सबसे पहले कि कौन सी रचना किसकी है, तो आप कहेंगे चिदम्बरा किसकी रचना है, तो आप कहेंगे सर ये है आपकी सुमित्रा पंत की है। इनको भैया ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था जो कि चौथवा नंबर का मिला था, और याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़सठ में कब मिला, तो चिदम्बरा के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। अगला है उर्वशी दोस्तों किसकी है, आप कहेंगे सर रामधारी सिंह दिनकर की है, और रामधारी सिंह दिनकर को जो मिला ज्ञानपीठ पुरस्कार ये उन्नीस सौ बहत्तर में आठवें नंबर का मिला था। ठीक है ना, हमने क्रम से नहीं लिया है, जो आईएमपी बस उतना ही लिया है। अगला है कितनी नावों में कितनी बार के लिए, याद रखिए किसकी रचना है, तो आप कहेंगे सर सच्चिदानंद हीरानंद वासन अज्ञेय की है। अज्ञेय का यहाँ पर ये क्या है, उपनाम आपका दिया गया अज्ञेय, और इनकी जो रचना है कितनी नावों में कितनी बार के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला उन्नीस सौ अठहत्तर में, जो कि चौदह नंबर का आपका मिला था। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया यामा के लिए। आपसे पूछ, क्वेश्चन पूछेगा कि यामा के लिए भैया किसकी रचना है, तो आप कहेंगे महादेव वर्मा की है, और महादेव वर्मा की है ये आपका उन्नीस सौ बयासी में अठारहवें नंबर का, तो याद रखिएगा महादेव वर्मा की रचना यामा के लिए उन्नीस सौ बयासी में इनको पुरस्कार मिला था। अगला दिया गया है कृष्णा सोबती को दोस्तों संपूर्ण साहित्य, संपूर्ण साहित्य किसकी है, तो आपकी कृष्णा सोबती की है। इनको भैया 2017 का जो मिला था इनको पुरस्कार मिला था कृष्णा सोबती को। और इसके बाद यहाँ पर देखिए आते हैं आपके व्यास पुरस्कार से, किससे आते हैं, व्यास पुरस्कार से। बाकी यहाँ पर एक पॉइंट आपका रह गया है, वो शायद पॉइंट आपका नीचे दिया गया है, एक बार देख लेते हैं। चलिए शायद नीचे रह गया वो। <clears throat> हाँ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है ना, चलिए यहाँ पर देख लेते हैं पहले इसको, अगर मिलेगा तो वो भी आपको बता देंगे, अपडेट वाला आपका है ना। यहाँ पर देखो आपसे कह रहा है, यहाँ पर कौन सा है, आपसे कह रहा है सर यहाँ पर दिया गया है व्यास पुरस्कार। देखिए व्यास पुरस्कार में दिया गया है कि व्यास सम्मान भारतीय साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार के बाद दूसरा सबसे बड़ा साहित्यिक सम्मान है। यह पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे से के के बिरला फाउंडेशन की ओर से प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार में तीन लाख रुपए नगद प्रदान किए जाते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर देखिएगा जो आपसे पूछेगा कि भारत के प्राचीन भाषा परिवार जो आपके है, ये रामविलास शर्मा का है, किसका है? भारत के प्राचीन भाषा परिवार और हिंदी, ये किसका है? तो आपके रामविलास शर्मा को उन्नीस सौ इक्यानवे में पुरस्कार दिया गया था। नीला चाँद जो उपन्यास है भाई, किसके उपन्यासकार कौन है? तो नीला चाँद के उपन्यास है आपके डॉक्टर शिव प्रसाद यहाँ पर सिंह है और उन्नीस सौ बानवे में इनको व्यास पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पर देखिए अगला पॉइंट आपसे कह रहा है, कह रहा है विश्रामपुर का संत, विश्रामपुर का संत दोस्तों ये उपन्यास है, इनको व्यास पुरस्कार श्रीलाल शुक्ल को दिया गया था। श्रीलाल शुक्ल का उपन्यास है श्री राम विश्रामपुर का संत, ये उन्नीस सौ निन्यानवे में आपको दिया गया था। एक कहानी यह भी है, इनकी आत्मकथा है किसकी? मन्नू भंडारी को है। मन्नू भंडारी को व्यास पुरस्कार 2008 में यहाँ पर दिया गया था। ना भूतो ना भविष्यति, ना भूतो न भविष्यति दोस्तों ये है आपकी किसकी? तो आपकी नरेंद्र कोहली को है, इनको 2012 का ये व्यास सम्मान इनको दिया गया था। अगला है प्रेमचंद की कहानियों का कालक्रम का अध्ययन करने वाले को आपके कौन है? तो ये है आपके कमल किशोर गोयनका है, इनको पुरस्कार मिला था 2014 में मिला था। अगला दिया है 2017 का जो व्यास सम्मान मिला सुखम दुखम के लिए मिला था, दुखम सुखम के लिए ममता कालिया को मिला था 2017 में। कागज की नाव दोस्तों, कागज की नाव किसकी है? तो आप कहेंगे सर कागज की नाव ये है आपकी किसकी? तो आपकी नासिरा शर्मा की है। नासिरा शर्मा को 2019 में कागज की नाव के लिए इनको पुरस्कार मिला था। पाटिल पुत्र की सामग्री, पाटिल पुत्र की सामग्री के लिए शरद पगारे को मिला था 2020 में यहाँ पर आपका व्यास पुरस्कार। यहाँ पर दोस्तों आपका देख सकते हैं, अभी हमने बताया सुखम दुखम के लिए ममता कालिया। 2018 में जितने लोग उतने प्रेम, ये आपके लीलाधर जागुड़ी का है। कागज की नाव ये दोस्तों नासिरा शर्मा 2019 हो जाएगा। पाटिल पुत्र की सामग्री जो उपन्यास है शरद पगारे को दिया गया 2020 में। 2021 में दोस्तों महाबली नाटक है, है ना, महाबली जो कि नाटक है असगर वजाहत को दिया गया जो कि फतेहपुर के आपके रहने वाले हैं। यहाँ पर पागल खाना जो कि उपन्यास है 2022 में ये ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया जो कि आपका व्यास सम्मान, ठीक है, पागल खाना के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। और अगला दिया गया है कि भैया यादें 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 संस्मरण जो आपका है पुष्पा भारती का है जो कि 2023 का जो दिया गया है क्या व्यास सम्मान है वो पुष्पा भारती को यादें यादें यादों के लिए दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका ये वाला आपका बहुत आईएमपी है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा आपका दिया गया है सरस्वती सम्मान, क्या गया है? सरस्वती सम्मान आ गया है। तो देखिए कि सरस्वती सम्मान के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाने वाला साहित्यिक पुरस्कार है, ठीक है ना। और यह कृति सम्मान में है ना, क्या है, यह कृति सम्मान वर्ष से पहले दस वर्ष की अवधि में प्रकाशित होने वाली कोई पुस्तक ही हो सकती थी, मतलब दस वर्ष में प्रकाशित होने वाला। इस पुरस्कार में पंद्रह लाख रुपए की धनराशि प्रदान की जाती है। सरस्वती सम्मान का जो आरंभ हुआ है ना, ये कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे में से यहाँ पर हुआ था। उन्नीस सौ इक्यानवे से ही पहला सरस्वती सम्मान हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन को यहाँ पर चार खंडों में क्या भूलूं क्या याद करूं, नेड़ का निर्माण, सवे बसेरे के दूर और द्वार दस से सोपान तक के लिए इनको प्रदान किया गया था। पॉइंट में अगला पॉइंट दिया गया है सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार। सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार में देखिएगा कि भैया लोक आयतन के लिए यहाँ पर सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था। यहाँ पर क्या सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार दिया गया था। अमृत और विष के लिए किसको दिया गया? तो आपके अमृतलाल नागर को दिया गया था। नागर यहाँ पर हो जाएगा, अमृतलाल नागर हो जाएगा। फूल नहीं रंग बोलते हैं, ये केदारनाथ अग्रवाल की है, जिसको सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था, ठीक है ना। और आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला दिया है मंगला प्रसाद परितोषित पुरस्कार। देखिए यहाँ पर दिया गया है आपकी प्रिय प्रवास जो रचना है किसकी है? अयोध्या उपाध्याय हरिऔध की रचना है। तो भैया यहाँ तो पूछेगा कि प्रिय प्रवास के लिए कौन सा पुरस्कार दिया गया? तो प्रिय प्रवास के लिए मंगला प्रसाद परितोषित पुरस्कार इनको दिया गया था। साकेत महाकाव्य के लिए पुरस्कार दोस्तों मैथिली शरणगुप्त को दिया गया, कौन सा? तो मंगला प्रसाद परितोषित पुरस्कार दिया गया था। कामायनी जो कि महाकाव्य है दोस्तों, महाकाव्य को भी यहाँ पर देखा जाए जयशंकर प्रसाद को दिया गया था मंगला प्रसाद परितोषित। मतलब यहाँ पर देखा जाए तो आपके तीनों महाकाव्य के लिए मंगला प्रसाद परितोषित पुरस्कार दिए जा चुके हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर देखो रामचंद्र शुक्ल को भी मिला था, रस मीमांसा के लिए रामचंद्र शुक्ल को मिला था। अब आते हैं अगले पॉइंट में, यहाँ पर देखो दिया गया महादेव वर्मा, तो रश्मि और नीरजा के लिए इनको पुरस्कार दिया गया दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर परख कहानी के लिए भी इनको दिया गया था, ठीक है। संशय की एक रात कहानी के लिए नरेश मेहता को दिया गया। अब आते हैं यहाँ पर भारत भारती सम्मान। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है। उन्नीस सौ बयासी में भारत भारती सम्मान किसको दिया गया? आपके महादेव वर्मा को दिया गया था। यहाँ पर दोस्तों 1990 में जो दिया गया वो आपके धर्मवीर भारती को दिया गया था, भारत भारती सम्मान आपके धर्मवीर भारती को। अगला दिया गया है नामवर सिंह को जो भारत भारती पुरस्कार मिला वो आपको मिला था आपके 2005 में। केदारनाथ सिंह को 2008 में भारत भारती पुरस्कार मिला। कैलाश वाजपेयी को 2010 में भारत भारती पुरस्कार मिला और काशीनाथ सिंह को 2014 में, कब? काशीनाथ सिंह को 2014 में भारत भारती पुरस्कार मिला। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आपका जो अगला आ गया है सलाका सम्मान। सलाका सम्मान दोस्तों याद रखिएगा कि आपके डॉक्टर रामविलास शर्मा को उन्नीस सौ छियासी सत्तासी में यह सलाका पुरस्कार दिया गया था। गिरजा कुमार माथुर को उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी के लिए सलाका सम्मान दिया गया। त्रिलोचन शास्त्री को नब्बे और इक्यानवे के लिए यहाँ पर इनको दिया गया था। नरेंद्र कोहली को पंचानवे और छियानवे के लिए दिया गया था।
भीष्म साहनी को भी शलाका पुरस्कार दिया गया, कृष्ण सोबती को दिया गया, मनु भंडारी को भी शलाका पुरस्कार दिया गया है। यहाँ पर देखिए केदारनाथ और आपके डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी को। चलिए तो देखते हैं यहाँ पर देखा जाए तो आपके गोरा बादल, है ना, गोरा बादल। तो दोस्तों यहाँ पर आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, बी नंबर है, याद रखिए जटमल। क्या हो जाएगा, जटमल, इसका जो आंसर आ गया है यहाँ पर बी नंबर है, राइट हो जाएगा। गोरा बादल जो आपकी है जटमल के द्वारा है। आपने एक शब्द नाम सुना होगा खटमल, खटमल सुना है ना? खटमल जो आपके जहाँ पर जिसमें लेटते हैं और ज़्यादा समय हो जाता है उसमें से, मतलब जैसे आपका बहुत पुरानी खटिया हो गई, बहुत पुराना तखत हो गया, तो आपके खटमल काटते हैं और आप जब खाते हैं तो खुजलाते हैं और खुजलाते हैं तो आपका बॉडी हो जाती है लाल, है ना। तो आप कहेंगे जो आपका बॉडी है वो क्या होती है, गोरी हो जाती है। तो याद रखिए जटमल खटमल गोरा, यहाँ पर आंसर नंबर आपका बी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जिस कृति के लिए कवि नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ किस भाषा में रचित था। ये क्वेश्चन बहुत ही आईएमपी है। यहाँ पर देख सकते हैं कि जिस कृति के लिए कवि नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला वो किस भाषा में रचित है। तो ये आपका है मैथिली भाषा, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, मैथिली इसका आंसर है, राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा। क्लियर है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है और आपसे यहाँ पर दिया गया है कि उन्नीस सौ अड़सठ में, क्या वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में मैथिली रचना पत्रहीन नग्नगाछ के लिए नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है परमार रासो किसके द्वारा रचित है। परमार रासो किसके द्वारा रचित है, थ्री का ऑप्शन देना है। तो हमने कहा सर परमाल रासो का दूसरा नाम क्या है, तो आपको बताया गया था हिंदी साहित्य की क्लास में, है ना, कि परमाल रासो आलाखंड के नाम से भी जाना जाता है और इसके जो आपके रचयिता हैं वो आपके जगनिक हैं। जगनिक जो कि ऑप्शन नंबर आपका बनेगा डी नंबर ए राइट हो जाएगा। याद रखिएगा परमाल रासो का दूसरा नाम क्या है, तो आलाखंड है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है निम्नलिखित में से कौन रासो आलाखंड के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आलाखंड के नाम से जानते हैं और किसको जानते हैं, आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी परमाल रासो, इसका आंसर सही हो जाएगा आपका सी नंबर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया और आपसे दिया गया है कि आदिकालीन रचना इनमें से कौन सी है, आदिकाल में लिखित रचना कौन सी है। तो हमने कहा आदिकाल में जितने भी आपके रासो काव्य हैं, कितने हैं, जितने भी आपके रासो हैं ये सभी आपके आदिकाल में रचित किए गए हैं, है ना। यहाँ पर देखा जाए तो कुमार रासो आदिकाल की रचना है और इसके रचनाकार हैं दलपति विजय। कौन है, दलपति विजय हो जाएगा। बाकी यहाँ पर जैसे अखरावट है, छत्रसाल है, दीप शिखा है, ये आपके आधुनिक काल की रचनाएं हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि बीजक किसकी रचना है, बीजक किसकी रचना है, यहाँ पर बताना है बीजक। अब ये तो आप सभी लोग जानते हैं कि बीजक जो आपके वो कबीर दास की रचना है, किसकी है, कबीर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, है ना। और इस रचना में देखा जाए साखी शब्द रमैनी आपकी इसमें शामिल है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है विनय पत्रिका की भाषा आपकी कौन सी है। चलिए विनय पत्रिका की जो भाषा है वो आपकी कौन सी है, तो हमने कहा विनय पत्रिका की जो भाषा है वो आपकी ब्रज भाषा याद रखिएगा, है ना। ये किसकी है, तो आपकी तुलसीदास की है और तुलसीदास की ये जो रचना है वो आपकी विनय पत्रिका की भाषा है, है ना। विनय पत्रिका की भाषा जो आपकी है वो ब्रज भाषा याद रखिएगा। स्वामी की सेवा में करुणा तन से, है ना, यहाँ पर दीनता का भाव यहाँ पर व्यक्त किया गया है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है जायसी द्वारा रचित पद्मावत निम्नलिखित में से है क्या।
जायसी के द्वारा रचित जो पद्मावत है ये आपका है क्या? तो दोस्तों ये है आपका समासूक्ति। क्या है ये समासूक्ति? इसका ऑप्शन सी नंबर है राइट हो जाएगा, समासूक्ति इसका आंसर आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि पद्मावत महाकाव्य कौन सी भाषा में लिखा गया है? पद्मावत महाकाव्य जो आपका है ये कौन सी भाषा में लिखा गया है? बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर देखिए पद्मावत महाकाव्य कौन सी भाषा में है, तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर है आपके अवधी बोली में। कौन सी बोली में? तो अवधी बोली में लिखा गया, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा, याद रखिएगा, है ना। मलिक मोहम्मद जायसी किसके द्वारा? तो आप कहेंगे सर मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा पद्मावत की रचना 1540 ईस्वी में की गई थी। अवधी भाषा में लिखा गया। इसमें चित्तौड़ के राजा रतन सेन और सिंघल की जो राजकुमारी थी पद्मावती के विवाह, है ना, के बाद के जीवन का चित्रण इसमें किया गया है। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि मुगल बादशाह शाहजहां ने किस कवि को महाकविराय की पदवी दिया है? मुगल बादशाह शाहजहां ने किस कवि को महाकविराय की पदवी दिया है? यहाँ पर देखिए दस नंबर का ऑप्शन क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा सुंदर। कवि जो सुंदर हैं, है ना, सुंदर जो आपके हैं ग्वालियर के ब्राह्मण थे और शाहजहां के दरबार में कविता सुनाया करते थे। तो शाहजहां ने क्या किया, पहले इनको कविराय की उपाधि दिया था, है ना, शाहजहां ने पहले इनको कविराय की उपाधि दिया और बाद में इनको महाकविराय की पदवी दिया। तो इन्होंने देखा, इन्होंने सुंदर श्रृंगार नामक नायिका भेदभाव का ग्रंथ लिखा। कवि सुंदर संत कवि सुंदर दास से आपके भिन्न हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया और आपसे कह रहा है मृगावती किसकी रचना है? मृगावती जो रचना है वो आपकी किसकी रचना है? मृगावती जो रचना है वो आपकी कुतुबन की है। कुतुबन जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, कुतुबन इसका आंसर आपका सी बनेगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, दिया गया है कौन सी रचना गोस्वामी तुलसीदास जी की नहीं है? कौन सी रचना गोस्वामी तुलसीदास जी की नहीं है? देखिए दोहावली है, गीतावली है, रामचरितमानस है और यामा है। तो हमने कहा सर यहाँ पर देखिए आपका आंसर जो आपका होगा कौन, यहाँ पर आपका डी नंबर हो जाएगा। आप कहेंगे सर जो यामा दिया गया यामा ये आपकी महादेवी वर्मा की है, ना कि तुलसीदास की है। यहाँ पर आंसर जो उसका आ गया है डी नंबर राइट हो जाएगा। बाकी आप तो जानते हैं काफी रचनाएँ हैं जो कि यहाँ से पूछी जाती हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि इनमें से चार कविताएँ जैसे निहार, नीरजा, रश्मि और सांग गीत ये संकलित किए गए हैं यामा कविता में। ठीक है, दोहाली, गीतावली, रामचरितमानस ये तुलसीदास की हैं। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है भक्तमाल के रचनाकार कौन है? भक्तमाल के रचनाकार इनमें से कौन हो जाएँगे? तो ये रचनाकार है आपके नाभादास, ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा नाभादास, इसका आंसर है राइट हो जाएगा। ये जो आपके भक्तमाल है ये भक्तकालीन कवियों में आपके नाम इनका आता है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि बिहारी के प्रसिद्ध हैं, बिहारी के क्या प्रसिद्ध हैं? तो आप कहेंगे सर बिहारी के जो प्रसिद्ध है ना वो प्रसिद्ध है आपकी दोहा। क्या प्रसिद्ध है? दोहा। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, दोहा प्रसिद्ध हो जाएँगे, है ना। यहाँ पर देखा जाए तो इनकी रचनाओं में से देखा जाए तो लगभग 713 दोहों का संकलन मिलता है, जिसे बिहारी सतसई के नाम से अमर कृति के रूप में है, है ना। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा खंड काव्य है? देखिए खंड काव्य दिया गया है और देखिए खंड काव्य दिया है लेकिन आप लोग ध्यान नहीं देंगे, जल्दी से आंसर मार देंगे और आंसर गलत हो जाएगा।
हमने कहा सर जब खंड काव्य दिया है तो खंड काव्य कामायनी साकेत तो हो ही नहीं सकता, ना ही पद्मावत हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये जो आपकी कामायनी है, साकेत है, पद्मावत है, ये सब महाकाव्य हैं। क्या है? महाकाव्य हैं। तो बस एक बचा है, क्या बचा है? पंचवटी हो जाएगा, है ना। पंचवटी जो आपका दिया है ये क्या है? तो आपका खंड काव्य हो जाएगा। देखिए खंड काव्य में कौन कौन होते हैं, जैसे कि आपके देखिए जयद्रथ वध, है ना, जयद्रथ वध है, पंचवटी है, द्वापर है, सिद्धराज है, नहुस, ये जो कुणाल गीत है, पृथ्वी पुत्र है, ये जो आपके हैं, आपके क्या हैं? तो आपके खंड काव्य हैं दोस्तों, याद रखिएगा। अगला है मैथिली शरणगुप्त की यशोधरा, है ना, मतलब मैथिली शरणगुप्त की जो यशोधरा है ये कौन सी भाषा में लिखा गया है, ये आपसे कह रहा है, तो ये चंपू काव्य में है, ठीक है, याद रखिएगा। आंसर आपका बी हो जाएगा कि चंपू श्रव्य काव्य का एक भेद है, इसमें गद्य और पद्य का मिश्रण होता है। हिंदी में मैथिली शरणगुप्त की जो रचना है यशोधरा को चंपू काव्य माना गया है, क्योंकि इसमें दो भाषाएं आपकी हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे यहाँ पर दिया गया और आपसे कह रहा है कि वैदेही वनवास किसकी रचना है। चलिए जवाब देना है यहाँ पर वैदेही वनवास किसकी रचना है। वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, जो लोग पहली बार जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर ऑनलाइन देख रहे हैं, ऑफलाइन, है ना, तो अपना जो सपोर्ट है वो आप लोग जरूर बनाए रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो वैदेही वनवास किसकी रचना है, वैदेही वनवास किसकी रचना है, यहाँ पर जवाब देना है। तो दोस्तों यहाँ पर वैदेही वनवास अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की है। किसकी है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, इसका आंसर है राइट हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए अगले क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, श्री लाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया था? श्री लाल शुक्ल को उनकी किस कृति पर व्यास सम्मान प्रदान किया गया था? तो ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा विश्रामपुर का संत। विश्रामपुर का संत के लिए ये जो इनका उपन्यास है उन्नीस सौ निन्यानवे में व्यास सम्मान दिया गया था। ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है आग की हँसी, जो कि एक काव्य संग्रह है और इस काव्य संग्रह के लिए साहित्यकार को वर्ष 2016 के साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर बनेगा वह सी हो जाएगा दोस्तों, राम दरस मिश्र। राम दरस मिश्र इसका आंसर है राइट हो जाएगा आपका, सी नंबर हो जाएगा। यहाँ पर देखा जाए तो 2017 में किसको मिला था? रमेश कुंतल को मिला था, रमेश कुंतल मेघ को मिला था, ठीक है। आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है और आपसे कह रहा है जयद्रथ वध किसकी रचना है? जयद्रथ वध जो आपकी रचना है वो आपकी किसकी रचना है? बीस नंबर में जयद्रथ वध की बात करते हैं तो ऑप्शन बी हो जाएगा मैथिली शरणगुप्त। क्या हो जाएगा? जयद्रथ वध रचना है ये मैथिली शरणगुप्त की रचना है। इनकी रचनाओं में अभी बताया जैसे यशोधरा है, साकेत है, भारत भारती है, पंचवटी है, ये इनकी कुछ और भी रचनाएं जो कि एग्जाम में पूछी जाती हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भारत भारती के रचनाकार इनमें से कौन है? चलिए बताइएगा भारत भारती के रचनाकार इनमें से कौन बनेंगे। चलिए अब तो आसान हो गया भैया, अभी पढ़ा दिया कि भारत भारती आपका जब मैथिली शरणगुप्त हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बनेगा ए नंबर है राइट हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, है ना। हमने बताया भी था कि भैया भारत भारती रचना के लिए, है ना, महात्मा गांधी ने गुप्त जी को राष्ट्र कवि की उपाधि दिया था। कभी क्वेश्चन पूछे भी तो याद रखिए भारत भारती रचना के ही लिए यहाँ पर महात्मा गांधी ने गुप्त जी को राष्ट्र कवि की उपमा दिया था या उपाधि दिया था। यहाँ पर आगे बढ़िए, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया और आपसे कह रहा है जूही की कली कविता के कवि कौन है?
जूही की कली कविता के जो कवि हैं वो आपके हैं कौन? यहाँ पर देखा जाए तो आपका आंसर बनेगा कौन? यहाँ पर नंबर निराला जी हैं। कौन है? निराला, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा, निराला हो जाएँगे। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भैया देखिए जूही की कुछ कविताएँ जैसे राम की शक्ति पूजा, है ना, सरोज स्मृति, कुकुरमुत्ता, ये आपके मतलब सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के यहाँ पर क्या, क्या है रचनाएं आपकी हैं। जूही की कली है और आपका शक्ति पूजा है, सरोज स्मृति है, कुकुरमुत्ता है, किसकी हैं? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि हिंदी साहित्य, है ना, हिंदी अकादमी का जो शलाका पुरस्कार है सबसे पहले किसको दिया गया था? हिंदी का भैया जो शलाका पुरस्कार दिया गया सबसे पहले किसको दिया गया था? तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, डॉक्टर रामविलास शर्मा, इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है साहित्य अकादमी पुरस्कार का जो प्रारंभ हुआ वो कब से हुआ था? साहित्य अकादमी पुरस्कार का जो प्रारंभ हुआ ये कब से हुआ? तो ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन से माना जाता है। कब से? उन्नीस सौ चौवन से माना जाता है। हमने कहा था माना जाता है, लेकिन <coughs> दिया कब गया था? दिया गया था उन्नीस सौ पचपन से। कब से? उन्नीस सौ पचपन में दिया गया था, जो कि किसको दिया गया था? माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया था, हिम तरंगिणी रचना के लिए दिया गया था। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है, अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? अज्ञेय जी को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? यहाँ पर देखिए पच्चीस नंबर में, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, कितनी नावों में कितनी बार रचना के लिए अज्ञेय जी को याद रखिएगा कि क्या मिला था? तो भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिला था, उन्नीस सौ अठहत्तर में मिला था। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कनुप्रिया के रचनाकार इनमें से कौन है? कनुप्रिया के रचनाकार इनमें से कौन है? यहाँ पर बताना है कनुप्रिया। चलिए हमने कहा सर कनुप्रिया है तो कनुप्रिया हो जाएगा आपके धर्मवीर भारती, और धर्मवीर भारती की रचनाएं आप जानते भी हैं, एक दो तीन रचनाएं तो आपको याद ही होंगी इनकी, है ना। यहाँ पर देखा जाए तो कनुप्रिया की जो रचना है जैसे आपका क्या है, तो कनुप्रिया अर्थात धर्मवीर भारती की रचनाओं में जैसे सूरज का सातवां घोड़ा होता है, है ना। यहाँ पर देखा जाए तो आप कहेंगे यहाँ पर यहाँ पर जो ठंडा लोहा है, अंध अंधा युग दिया गया है, है ना। कनुप्रिया सात गीत वर्ष से देशांतर है, है ना। ये जो आपके हैं सूरज के पास सात जो घोड़ा है, ये भी आपकी नीचे रचनाएं हैं। अगला दिया गया है कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन की रचनाओं का सही क्रम क्या है? तो हमने कहा सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले होगा मधुशाला जाना है, है ना, मधुशाला, वहां मिलेंगी मधुबाला, ठीक है। फिर आपको देंगे कलश, फिर इसके बाद आपको मिलेगा निमंत्रण। तो कहेंगे सर जी मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, निशा, निमंत्रण, आपका जवाब हो गया ए नंबर ए राइट हो जाएगा। क्रम देखना है तो क्रम भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, ये बिल्कुल क्रम में आपका याद रखेगा, ठीक है। यहाँ पर देखो दिया है तुलसीदास के रचनाकार कौन है? तुलसीदास के रचनाकार कौन है? तुलसीदास के रचनाकार, तो दोस्तों तुलसीदास के रचनाकार जो आपके हैं कौन है? यहाँ पर याद रखिए ऑप्शन आपका डी हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, आपका आंसर है राइट हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, देखिए हमने कहा कि सर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा और भी रचनाएं जैसे अनामिका है, परिमल है, गीतिका है, संध्या काकली है, कुकुरमुत्ता, है ना, और साथ में यहाँ पर नए पत्ते भी है और तुलसीदास, ये इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं हैं।
अगला है निम्नलिखित में से दिनकर की रचना नहीं है, दिनकर की रचना नहीं है उनतीस नंबर में। तो दिनकर की रचना देखा जाए तो आपकी उर्वशी है, कुरुक्षेत्र है, रश्मिरथी है, लेकिन मृग नैनी नहीं है। हमने कहा मृग कहाँ रहते हैं? वन में, तो वन में वृंदावन में, तो आप कहेंगे वृंदावन लाल वर्मा, है ना। याद रखिए मृग जो रहते हैं वृंदावन लाल वर्मा, आपका जवाब सी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, यहाँ पर दिया है हरी घास पर क्षण भर किस कवि का काव्य संग्रह है? हरी घास पर क्षण भर, तो हरी घास पर क्षण भर के लिए आपसे पूछा है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका अज्ञेय हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? अज्ञेय जी की यह रचना है, याद रखिएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है उर्वशी किसकी रचना है? चलिए उर्वशी जो रचना है वो आपकी किसकी रचना हो जाएगी, इसका आंसर क्या बनेगा? तो आप कहेंगे सर उर्वशी की बात करते हैं तो आपके रामधारी सिंह दिनकर, क्या हो जाएगा? रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट हो जाएगा। इनकी रचनाओं में जैसे कुरुक्षेत्र है, रश्मिरथी है, है ना, हारे को हरिनाम, ये इनकी रचना है। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है यामा किसकी रचना है? बड़ा आसान क्वेश्चन है, यामा किसकी रचना है? तो आप कहेंगे सर यामा रचना है महादेवी वर्मा की है, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा महादेवी वर्मा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, आपसे देखिए महादेवी वर्मा की रचनाओं में जैसे निहार है, रश्मि है, नीरजा है, सांध्य गीत है, इनकी कविताओं का संकलन है। कौन सा जोड़ा आपका सही है चुनना है। यहाँ पर देखिए आपसे कह रहा है जयशंकर प्रसाद यामा, आप कहेंगे बिल्कुल गलत दिया है क्योंकि यामा तो महादेवी वर्मा की है, है ना, यामा महादेवी वर्मा की है। यहाँ पर सुमित्रानंद पंत वाला देखिए ऑप्शन नंबर आपका डी, है ना, ये किसकी है? चिदम्बरा, जो कि सुमित्रानंद पंत चिदम्बरा आपका आंसर है राइट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है रामधारी सिंह दिनकर की रचना इनमें से नहीं है, रामधारी सिंह दिनकर की रचना इनमें से कौन सी नहीं है? तो आप कहेंगे आपकी कह सकते हो उर्वशी भी है, रेणुका भी हो जाएगा, रश्मिरथी हो जाएगा, लेकिन स्वर्ण धूलि नहीं है। स्वर्ण धूलि दोस्तों ये पंत की है, किसकी है? पंत जी की है। यहाँ पर आंसर नंबर आपका बनेगा डी नंबर, स्वर्ण धूल जो आपकी पंत की है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है चाँद का मुँह टेढ़ा है, चाँद का मुँह टेढ़ा है, ये है क्या, इसका आंसर बताना है। और भैया चाँद का मुँह टेढ़ा है तो भैया कुछ ना कुछ मिलेगा तो मुक्ति मिल जाएगी, है ना। अगर आप अपना मुँह टेढ़ा कर लें तो कुछ ना कुछ आपको मिल जाएगा। कब? जब आप शादी में कलेवा के समय बच्चे नौटंकी करते हैं ना, जो दूल्हा होता है थोड़ा सा मुँह बना लेता है, ठीक है, फिर कहते हैं हमको ये चाहिए वो चाहिए, ठीक है ना, तो <laughs> मुँह टेढ़ा कर लेंगे तो कुछ ना कुछ मिलेगा, मुक्ति मिलेगी। यहाँ पर जवाब हो जाएगा आपका बी नंबर है, यहाँ पर जवाब हो जाएगा गजानन माधव मुक्ति बोध, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ठीक है ना। समझ में आ गया ना, गजानन मतलब हो गया कि सबसे पहले उनको कुछ ना कुछ मिलेगा तभी वो खाना शुरू करेंगे, ठीक है, तभी मुक्ति मिलेगी। यहाँ पर आंसर आपका बी बनेगा। अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन पद्मश्री प्राप्त कथाकार हैं? पद्मश्री पथा जो दिया है इनको, जो पद्मश्री दिया गया है, है ना, किसको दिया गया है? यहाँ पर आंसर आपका बी हो जाएगा, याद रखिएगा महादेवी वर्मा, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, महादेवी वर्मा हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कला और बूढ़ा चाँद के लिए सुमित्रानंद पंत को किस साहित्य पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है? यहाँ पर देखिए आपका जो आंसर है इनमें से राइट क्या हो सकता है। चलिए यहाँ पर देखो हमने कहा सर कला और बूढ़ा चाँद के लिए सुमित्रा पंत को किस साहित्य पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है? चले डी नंबर, या देखिए हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार। क्या? हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार, इसका जो आंसर है वो आपका डी हो जाएगा, कला और बूढ़ा चाँद जो कि काव्यकृति है, और इसके लिए सुमित्रानंद पंत को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पर देख सकते हैं इन्हें प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जाता है सुमित्रानंद पंत को। आगे बढ़िए, क्वेश्चन दिया गया है, कह रहे शेखर ए जीवनी उपन्यास के लेखक कौन है? शेखर ए जीवनी उपन्यास के जो लेखक हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो शेखर ए जीवनी उपन्यास के जो लेखक हैं यहाँ पर आंसर बी हो जाएगा, अज्ञेय जी हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर दिया है होरी किस उपन्यास का पात्र है? होरी किस उपन्यास का पात्र है? तो आप कहेंगे सर ये गोदान है। यहाँ पर आंसर आपका डी हो जाएगा कि जो होरी है वो आपकी गोदान का पात्र है, ऑप्शन नंबर आपका बनेगा यहाँ पर आपका डी नंबर है। और गोदान किसकी है? तो आप जानते हैं प्रेमचंद की धनपत राय। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा है? हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास दोस्तों ये है आपका परीक्षा गुरु। ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा परीक्षा गुरु, आपका जवाब राइट हो जाएगा। इसका प्रकाशन उन्नीस अठारह सौ बयासी में माना जाता है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है रेहन पर रघु किस लेखक का उपन्यास है? रेहन पर रघु किस लेखक का उपन्यास है? रेहन पर रघु ये है आपके काशीनाथ सिंह का है। किस पर है? तो यहाँ पर काशीनाथ इसका जो आंसर है यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ए नंबर है राइट हो जाएगा। रेहन पर रघु आपकी काशीनाथ इसका आंसर है राइट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो दिया गया है कि रेहन पर रघु के उपन्यास जो आपका है, इस उपन्यास के लिए 2011 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है गोदान द्वारा लिखा गया है, और गोदान जो लिखा गया है वो किसके द्वारा लिखा गया है ये आपसे कह रहा है। तो आप कहेंगे सर यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो आंसर है यहाँ पर बी हो जाएगा, या आपकी मुंशी प्रेमचंद इसका आंसर आपका बी बनेगा। यहाँ पर अगले क्वेश्चन को आते हैं, क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि भैया गोदान देखिए, गोदान मुंशी प्रेमचंद है, इनके उपन्यास में रंगभूमि, कर्मभूमि, निर्मला, सेवा सदन, प्रेमाश्रयी, कायाकल्प, गबन और मंगलसूत्र क्या है इनका अधूरा है, इसको पूरा किया था इनके पुत्र ने। यहाँ पर दिया है झूठा सच के जो लेखक है वो आपके कौन है? झूठा सच के जो लेखक है वो आपके कौन है? तो यशपाल हो जाएँगे, यशपाल जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है कि ठीकरे की मंगनी उपन्यास किसने लिखा है? ठीकरे की मंगनी उपन्यास जो लिखा है वो किसने लिखा है? तो ठीकरे की मंगनी लिखा है आपकी नासिरा शर्मा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, नासिरा शर्मा हो जाएगा, नासिरा शर्मा। यहाँ पर देखिए नासिरा शर्मा की कुछ उपन्यास है जैसे सात नदियां एक समंदर, यहाँ पर जिंदा मुहौरे, ये आपकी ठीक किसकी है? तो नासिरा शर्मा की है। अगला सेवा सदन किसकी रचना है? सेवा सदन किसकी रचना है? सेवा सदन किसकी रचना है? तो आपका जवाब हो जाएगा सी नंबर आपके प्रेमचंद, इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, प्रेमचंद हो जाएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन दिया गया है मिलजुल मन जो रचना है वो किसकी है? मिलजुल मन जो रचना है वो आपकी किसकी है? तो ये है ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर मृदुला गर्ग की है। किसकी है? मिलजुल मन जो रचना है वो आपकी मृदुला गर्ग के द्वारा लिखा आठ उपन्यासों में से एक माना जाता है। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है कि निष्कवच उपन्यास किस लेखक की कृति है? निष्कवच, तो निष्कवच है दोस्तों, याद रखिएगा। यहाँ पर ऑप्शन हो जाए आपका कौन है? राज़ी सेठ हो जाएगा, राज़ी सेठ। यहाँ पर जो आंसर है यहाँ पर ए नंबर ए राइट हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, आपसे कह रहा है हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास किसे माना जाता है? तो हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास अभी इसी वीडियो में हमने बताया था, जो आपका परीक्षा गुरु है, है ना, परीक्षा गुरु लाला श्रीनिवास दास के द्वारा आपका है उन्नीस सॉरी अठारह सौ बयासी में, है ना। यहाँ पर जो आंसर है वो आपका बनेगा डी नंबर है। और जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं वो भी इसको हिंदी का प्रथम उपन्यास मानते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। जो आपके श्रीनिवास दास हैं और आपके रामचंद्र शुक्ल हैं, ये आपके इनका हिंदी का प्रथम उपन्यास मानते हैं। अगला क्वेश्चन है, जिंदगी नामा के लेखक आपके कौन हैं? जिंदगी यहाँ पर मिलेगी किसके माध्यम से? भगवान कृष्ण के माध्यम से, अर्थात यहाँ पर कहेंगे कृष्णा सोबती। याद रखिएगा जिंदगी नामा जो आपका है ये उपन्यास किसका है? तो कृष्णा सोबती आपका जवाब राइट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है कि भोर का तारा एकांकी के लेखक कौन है? भोर का तारा, भोर का तारा दोस्तों याद रखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलिए तो भोर का तारा हो जाएगा चंद्र, क्या हो जाएगा? चंद्र, अर्थात जगदीश चंद्र माथुर यहाँ पर आंसर हो जाएगा। भोर का तारा यहाँ पर चंद्र, आपका जवाब बी हो जाएगा, यहाँ पर जगदीश चंद्र माथुर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है और आपसे कह रहा है अंधेर नगरी नाटक के रचयिता कौन है? तो अंधेर नगरी नाटक के रचयिता आपके हो जाएंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र। क्या हो जाएंगे? भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन नंबर आपका सी बनेगा। अगला देखो, हमने कहा सर हरिश्चंद्र के द्वारा कर्पूर मंजरी है, है ना, इनके द्वारा रचित नाटक में कर्पूर मंजरी है, भक्तजनी है, वैदिकी हिंसा हिंसा ना भवती, भारत दुर्दशा, ये इनके द्वारा लिखित नाटक आपके हैं। अगला है चंद्रगुप्त नाटक के रचयिता कौन है? चंद्रगुप्त नाटक के रचयिता कौन हो जाएंगे? <coughs> चलिए तो हमने कहा सर चंद्रगुप्त की बात करते हैं तो आपका जय शंकर प्रसाद हो जाएगा, है ना। यहाँ पर क्या हो जाएगा? जय शंकर प्रसाद, इसका आंसर है राइट हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है और आपसे कह रहा है कि कछुआ और धर्म और मारे समूहिक उठाव किसकी रचना है? कछुआ धर्म और मारे समूहिक उठाव, ये जो रचना है वो आपकी किसकी रचना है? यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर आपको भी हो जाएगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी, इसका आंसर आपका राइट हो जाएगा। यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया और आपसे कह रहा है चिंतामणि किसका निबंध संग्रह है? चिंतामणि निबंध संग्रह है किसका है? तो आपकी चिंतामणि है किसका? तो भैया यहाँ पर देखिए चिंता हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल, इसका जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल इसका आंसर आपका हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है अन्या से अनन्या जो आत्मकथा है वो किसकी है? चलिए अन्या से अनन्या आत्मकथा किसकी है? अब आपको लगता है तो ट्रिक काम नहीं करती है, तो देखो इस ट्रिक को हमने बताया था और कहा था कि अगर क्वेश्चन मिलेगा तो आपके दिमाग में एक बात टच तो जरूर करेगी, जो हमने आपको बताया था। क्या बताया था? कि जो अन्न पैदा होता है वो कहाँ होता है? खेत में होता है, है ना। बताया था ना कि जो अन्न होता है ये खेत में पैदा होता है। तो आप कहेंगे सर आंसर क्या हो गया? प्रभा खेतान हो गया, है ना। जब एक दो बार क्वेश्चन पढ़ लेंगे ना तो इस हर एक जो बात होती है वो आपकी टच होती रहती है जब हमेशा पढ़ते रहते हैं। यहाँ पर प्रभा खेतान इसका आंसर है, देखो आपका राइट हो गया है। यहाँ पर देखिए आपसे कह रहा है इसका प्रकाशन 2007 में हुआ था, अपने जीवन के अन्य पहलुओं को उजागर किया था। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन है, भाषा योग विशिष्ट के लेखक इनमें से कौन है? भाषा योग विशिष्ट के जो लेखक हैं वो आपके इनमें से कौन हैं? तो भाषा योग विशिष्ट की अगर बात कर लेते हैं तो आपका जवाब क्या हो जाएगा?
चलिए, तो भाषा का सही प्रयोग कौन करते हैं? जो निरंजन लोग होते हैं, है ना, निरंजन। यहाँ पर मतलब जो संत लोग बोल देते हैं एक प्रकार से, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिए भाषा युग विशिष्ट राम प्रसाद जो आपके निरंजनी है, यहाँ पर आंसर नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे दिया गया है, कह रहा है आपसे क्या कह रहा है कि खड़ी बोली की पहली रचना जो आपकी है इनमें से कौन है? चलिए, खड़ी बोली की पहली रचना जो आपकी है वो कौन सी है? यहाँ पर देखिए आप कहेंगे सर नास की तो पाख्यान, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी। देखो जो इसमें है, है ना, इसमें क्या है कि संशोधित किया गया था उत्तर कुंजी को, ठीक है। बोर्ड ने पहले मान लिया प्रेम सागर, लेकिन इसके बाद बोर्ड ने क्या माना, इसको भी सही माना था, तो हम भी बी सही मान रहे हैं। यहाँ पर आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है व्यास पुरस्कार से सम्मानित उपन्यास दिया है ना भूतो ना भविष्यति, ना भूतो ना भविष्यति, है ना। यहाँ पर जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या बताना है, तो आप कहेंगे ना हुआ है ना होगा। जब आप बात करते हैं कोहली की, है ना, जब आप बात करते हैं कोहली की तो कहते हैं ना दक्षिण में ना पूरब में ना पश्चिम में ना उत्तर में, है ना, सिर्फ किंग कोहली। तो आप कहेंगे किंग कोहली, आप कहेंगे ना भूत में हुआ है ना भविष्य में होगा, तो आप कहेंगे कौन, तो आप कहेंगे कोहली। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर नरेंद्र कोहली हो जाएगा, ठीक है, याद रहेगा। चलिए यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है, देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपके सामने और आपसे कह रहा है यहाँ पर प्रेम सागर किसकी रचना है, प्रेम सागर किसकी रचना है? तो भैया चलिए मान लेते हैं यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, लल्लू लाल यहाँ पर हो जाएंगे, जो प्रेम करेंगे लल्लू हो जाएंगे। और ये कौन सी भाषा में है, तो आपकी ब्रज भाषा में है, ब्रज भाषा हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर मिला था? महादेवी वर्मा को जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था वो किस पर मिला था दोस्तों, ये बताना है। तो महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था दोस्तों, याद रखिए यामा के लिए। किसके लिए? यामा के लिए मिला था। यहाँ पर जो आंसर आपका दिया गया है वो जवाब हो जाएगा सी नंबर है, यामा के लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए आपसे कहेगा कब मिला था, तो ये भी याद रखना है कि उन्नीस सौ बयासी में इनको मिला था दोस्तों, याद रखिएगा, है ना। यहाँ पर देखिए इनकी रचयिता रचनाओं में निहार है, नीरजा है, रस्म है, ये संद ये आपके संकलित हैं। अगला है व्यास सम्मान से सम्मानित उपन्यास ना भूतो ना भविष्य के लेखक आपके हैं कौन? चलिए गए बताइएगा। अगर हम आपको पॉइंट में ध्यान दे देते हैं तो आपको याद जरूर होगा, है ना। हमने कहा कि आपके दिमाग में टच जरूर करेगा अगर हम आपको कोई ट्रिक बता देते हैं। ना भूतो ना भविष्यत कौन, तो आप कहेंगे ना हुआ है ना होगा, कौन? किंग कोहली, नरेंद्र कोहली। यहाँ पर आंसर नंबर आपका सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, आपसे कह रहा है भैया एक पॉइंट याद रखना है कि जो कोहली को मिला था 2012 में व्यास सम्मान मिला था, ठीक है, नरेंद्र कोहली। यहाँ पर किसके लिए, तो ना भूतो न भविष्य के लिए। यहाँ पर दिया है भीष्म साहनी के साहित्य अकादमी, है ना, उनकी किस रचना के लिए दिया गया था? तो भीष्म साहनी को साहित्य अकादमी पुरस्कार उनकी किस रचना के लिए? चलिए यहाँ पर देखिए आपका जो आंसर है भीष्म साहनी दिया है, और भीष्म साहनी इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलिए डी नंबर हो जाएगा। <clears throat> देखें यहाँ पर देखा जाए तो भीष्म साहनी इसका आंसर आपका बनेगा कौन सा ऑप्शन बनेगा आपका डी नंबर, सी नंबर हो जाएगा, तमस हो जाएगा, तमस उपन्यास के लिए, ठीक है। तमस उपन्यास के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था भीष्म साहनी को। आपको मालूम है एक बात होती है, भीष्म प्रतिज्ञा लेना होता है, बोलते हैं ना मैं भीष्म प्रतिज्ञा ले रहा हूँ, है ना। तो जब आपको तमाशा दिखाने आते हैं गाँव में, है ना, तमाशा दिखाने आते हैं तो आपसे कह रहे हैं कि आप प्रतिज्ञा कर लीजिएगा, जब तक मैं खेल दिखा रहा हूं तब तक अपने जो हथेली है उनको बंद रखेगा, मुट्ठी को खोलना नहीं है, है ना। या ऐसे बोलेंगे मुट्ठी खोल दीजिएगा, कोई बंद नहीं करेगा, तो कहेंगे तमाशा, है ना, बड़ा साहनी लोग देखते हैं, बड़ा साहसी लोग देते हैं, है ना। यहाँ पर बोलते हैं कि अपनी हथेली को क्या करना है, खुला रखना है। तो याद रखिएगा भीष्म साहनी तमाशा अर्थात तमस, यहाँ पर जो आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। अब आपके गांव में भी देखने को नहीं मिलते होंगे ज्यादा, है ना। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन दिया गया है, कह रहा है रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। अब नहीं आते हैं, है ना, बहुत कम आते हैं, अब तो ऑनलाइन सब देख लेते हैं, जाते भी नहीं हैं, है ना। गांव में जब आते हैं दिखाने वाले कलाकार जो होते हैं, सर्कस दिखाने वाले जो भी होते हैं, जादू टोना वाले भी होते हैं, अब कोई देखने नहीं जाता, सब मोबाइल में देख लेते हैं, है ना, शर्माते हैं वहां पर जाने के लिए, है ना, ऐसा सिस्टम हो गया है। यहाँ पर देखो रामधारी दिनकर को किस कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। यहाँ पर तिरसठ का ऑप्शन बनेगा आपका सी नंबर है। यहाँ पर संस्कृत के चार अध्याय, यहाँ पर जो आंसर है यहाँ पर मिलेगा आपका सी नंबर, संस्कृत के चार अध्याय के लिए रामधारी सिंह दिनकर को याद रखिएगा साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है भैया उन्नीस सौ उनसठ में मिला था, ठीक है। अगला है माखनलाल चतुर्वेदी को उनकी किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। माखनलाल चतुर्वेदी, तो माखनलाल चतुर्वेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, सही क्या हो जाएगा? तो आप कहेंगे सर हिम तरंगड़ी के लिए, है ना, हिम तरंगड़ी यहाँ पर जो आंसर है वो राइट हो जाएगा आपका सी नंबर है, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है, कह रहा है यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया है, इनमें से ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता नहीं है, तो आपका कमलेश जो आपके हैं कमलेश्वर, इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार है यहाँ पर नहीं मिला है। आपका जो आंसर है यहाँ पर सी हो जाएगा, याद रखिएगा। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं जो आपके नरेश मेहता हैं, इनको उन्नीस सौ बानवे मिला था, कुंवर नारायण को 2005 में मिला था और दिनकर को मिला था उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। प्रेम में भगवान, और प्रेम में भगवान के लिए मिला था, याद रखिएगा, भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार, ठीक है। प्रेम में भगवान रचना के लिए जैनेन्द्र को मिला था क्या, तो भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार हो जाएगा। याद रखिएगा आज, आज अगर आप प्रेम करते हैं, है ना, मतलब कौन सा प्रेम, शिक्षा से प्रेम करते हैं, है ना, तो आपको भैया आज देखिए कि 2024 में क्रिएटर अवार्ड दिया गया है। क्रिएटर अवार्ड मतलब होता है जो जैसे हम पढ़ा रहे हैं और अच्छा जो परफॉर्मेंस कर रहे हैं उनको यहाँ पर क्रिएटर अवार्ड दिए गए हैं। जो लोग यहाँ पर अच्छा यूट्यूब में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं उनको भी इस बार को अवार्ड दिए जा रहे हैं। तो उसी प्रकार से अगर शिक्षा में अगर अच्छा आप करेंगे, है ना, जैसे भाई एक प्रकार से प्रेम से अगर आप शिक्षा प्रेम कर, ग्रहण करते हैं तो आपको ऐसे याद रखना है भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय पुरस्कार हो जाएगा। यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन आपसे दिया गया है और आपसे कह रहा है कह रहा है कि लोक आयतन कृति के लिए सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार किसको दिया गया था? लोक आयतन के लिए जो सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार है ये दिया गया था, किसके लिए दिया गया था? तो दोस्तों यहाँ पर जवाब हो जाएगा ए नंबर सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया था लोकायतन। यहाँ पर जो मिला था आपके सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार दिया गया था। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त निराला की साहित्य साधना, निराला की साहित्य साधना, यहाँ पर जो आंसर है वो राइट हो जाएगा रामविलास शर्मा। निराला की साहित्य साधना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जो मिला था वो आपके रामविलास शर्मा को मिला था। दोस्तों याद रखिए इसका आंसर आपका बनेगा ए नंबर। बाकी जितने भी पॉइंट आपको दिए गए हैं तो याद रखिएगा कि रामविलास शर्मा को निराला की साहित्य साधना के लिए 1970 में मिला था, है ना। नामवर सिंह को कह सकते हैं कविता इनकी थी नए प्रतिमान के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर में, भवानी सिंह को बुनी हुई रस्सी के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में, हजारी प्रसाद द्विवेदी को आलोक पर्व के लिए उन्नीस सौ तिहत्तर में इनको भैया पुरस्कार यहाँ पर दिए गए थे। यहाँ पर देखो दिया है रामधारी दिनकर को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो भैया याद रखिएगा रामधारी दिनकर को जो आपका मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार किस भाषा के लिए। <clears throat> चलिए यहाँ पर जो आप देना है आपका जो आंसर है इनमें से क्या हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छे, रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो यहाँ पर देखा जाए उर्वशी जिसका ऑप्शन आ गया है ए नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। हमने कहा सर यहाँ पर जो जवाब हो जाएगा वो आपका जवाब हो जाएगा उर्वशी वाला ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा। उर्वशी के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ऑप्शन नंबर आपका ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि पंत को किस काव्य कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। चलिए यहाँ पर बताना है, आपसे कह रहा है पंत को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। यहाँ पर देखा जाए तो आप कहेंगे सर यहाँ पर जो आंसर है वो आपका बी हो जाएगा, चिदम्बरा के लिए। चिदम्बरा के लिए मिला था, इनको याद रखिए चिदम्बरा के लिए मिला था उन्नीस सौ अड़सठ में पंत जी को मिला था। इसका जो आंसर बनेगा वो आपका बी नंबर है राइट हो जाएगा, बी नंबर आपका हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए ये आपका पॉइंट हुआ और इस प्रकार से यहाँ पर जो हमने महत्वपूर्ण आपके इकहत्तर प्रश्न लिया था, है ना, और ये ऐसे क्वेश्चन है जो देख सकते हैं जिसमें से हमने आपको रचनाएं जो थी, है ना, वो भी कवर हो गई। इसी में जो आपके कह सकते हैं जो पुरस्कार संबंधित थे। चलिए धन्यवाद सभी को, जय हिंद, वंदे मातरम।